Hello and welcome back. I hope all are you doing well and taking proper care of yourself. So students, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Padhai With Guru Chela पर। स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रही है DU SOL वाले स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो BA Honours English के स्टूडेंट्स हों, चाहे BA Honours Political Science के स्टूडेंट्स हों। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं DU regular वाले स्टूडेंट्स का जो PreviousYearOBE question paper है GENERIC ELECTIVES का, जैसे कि भाषा और समाज, MakingofPostColonialIndia, MediaandCommunicationsSkills, इनके जो OBE question paper रहे हैं, किस टाइप का मार्किंग स्कीम रहा, किस टाइप का पैटर्न रहा, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए, इन सभी को इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, एनालाइज करेंगे। सो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ। ये वीडियो सेमेस्टर थर्ड वाले स्टूडेंट्स के लिए बनाई जा रही है, जिससे कि वो अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर सकें, इन क्वेश्चन पेपर्स की हेल्प ले सकें। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है या थोड़ी बहुत भी आपके लिए हेल्पफुल होती है तो I request please video को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें एंड हमारे यूट्यूब चैनल Padhai With Guru Chela को नोटिफिकेशन बेल आइकन के साथ जरूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे, आपसे कोई भी टॉपिक, कोई भी वीडियो स्किप ना हो। साथ ही स्टूडेंट्स, अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं, कुछ आपके फीडबैक्स हैं, तो आप उन्हें कमेंट बॉक्स के थ्रू दे सकते हैं। आप बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कैसे आपके लिए हेल्पफुल रही एंड सो ऑन। स्टूडेंट्स, मुझे ये भी उम्मीद है कि आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने टेलीग्राम ग्रुप्स में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ज़रूर शेयर भी करेंगे। स्टूडेंट्स, अगर आपको इन क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel से भी जुड़ सकते हैं, उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर भी आप अपनी पोस्ट कर सकते हैं, क्वेरीज को, सजेशंस को एंड सो ऑन। सो, इसी उम्मीद के साथ स्टूडेंट्स इस वीडियो को बनाया जा रहा है कि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, हेल्पफुल, आप इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे, ठीक है। आप इस वीडियो के अंदर जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उनकी हेल्प लेंगे अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन के लिए। सो स्टूडेंट्स, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड डिस्कस करते हैं PreviousYearOBE question papers को। So students, first of all हम डिस्कस करने जा रहे हैं MediaandCommunicationsSkills, जो कि English GENERIC ELECTIVE का सब्जेक्ट है, BA Honours Political Science, BA Honours English and so on. Students, ये जो क्वेश्चन पेपर है, जैसे कि आपको पहले बता चुका हूँ कि सेमेस्टर थर्ड वालों के लिए ही ये वीडियो बनाई जा रही है। इसमें जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो सेमेस्टर थर्ड वालों के लिए ही बनाए जा रहे हैं। स्टूडेंट्स, इसकी जो ड्यूरेशन रही है, जो टाइमिंग रही है, वो ये रही है OBE के अकॉर्डिंग कि थ्री आवर्स आपको मिलते हैं क्वेश्चन पेपर्स को जो आंस जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर राइटिंग के लिए, साथ ही एडिशनल जो वन आवर है वो आपको दिया जाता है क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोडिंग के लिए एंड जो आपके आंसर सीट है उसको पोर्टल पर अपलोड के लिए, आई मीन अपलोडिंग के लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम MediaandCommunicationSkills GenericElective subject की बात करें तो देखिए इसके जो मैक्सिमम मार्क्स रहे हैं वो रहे हैं 75 मार्क्स, यानी कि 75 मार्क्स का आपका ये QUESTION PAPER रहा। अगर हम कुछ इंस्ट्रक्शंस की बात करें कैंडिडेट्स के लिए तो देखिए इसमें जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनमें से आपको एनी थ्री क्वेश्चंस के आंसर अपने आंसर सीट के अंदर लिखने थे। ठीक है, देखिए ऑल क्वेश्चंस जो हैं वो कैरी करते हैं इक्वल मार्क्स, दैट इज 25। तो ये कुछ बेसिक, बेसिक इंस्ट्रक्शंस रहे हैं कैंडिडेट, कैंडिडेट्स के लिए। सो स्टूडेंट्स, आइए क्वेश्चन नंबर वन की ओर हम बढ़ते हुए और देखते हुए कि किस टाइप का क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया। इसमें पूछा गया कि how has globalisation impacted the news industry in India, explain with examples. देखिए इसमें पूछा गया है कि जो ग्लोबलाइजेशन रहा है, जो वैश्वीकरण रहा है, उसने किस प्रकार प्रभावित किया है, इम्पैक्ट करा है न्यूज़ इंडस्ट्री को, न्यूज़ जो इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, इंडिया के अंदर उनको। साथ ही आपको इसके कुछ रेलेवेंट एग्जाम्पल्स भी देने हैं अपनी आंसर राइटिंग के अंदर। सो, इस टाइप से आपका क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया। वहीं क्वेश्चन नंबर टू रहा कि write a note on the strength and weakness of radio as a mode of mass communication. देखिए जो रेडियो है उसकी जो स्ट्रेंथ है, जो वीकनेस यानी कि जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं और जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं उसके अंदर, ठीक है, वो आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करने थे, डिफाइन करने थे। ठीक है, वहीं क्वेश्चन नंबर थ्री रहा कि elaborate on the origin and nature of mass communication. इसमें आपसे सिंपली पूछा गया है कि क्या, कि कैसे ओरिजिन हुआ है, क्या नेचर रहा है मास कम्युनिकेशन का, किस टाइप्स का, किस टाइप से उसका जो नेचर है वो चेंज हुआ है टाइम टू टाइम, ठीक है, उसका कैसे ओरिजिन हुआ है, कैसे उसका डेवलपमेंट हुआ है, ये आपको एलेबोरेट तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर एक्सप्लेन करना था। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फोर रहा है क्रिएट आ कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट। देखिए आपको, आपको इस क्वेश्चन के अंदर एक कमर्शियल एडवर्टीजमेंट जो है वो क्रिएट करना है फॉर आ मोबाइल ऐप, किसी भी एक मोबाइल ऐप के लिए जो कि हेल्प कर सके अपने यूजर्स को in online shopping, online shopping के लिए ऑफ मेडिसिन्स एंड कॉस्मेटिक्स, यानी कि जो मेडिसिन्स के प्रोडक्ट्स हैं, जो कॉस्मेटिक्स के जो प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, उनकी शॉपिंग के लिए, ऑनलाइन शॉपिंग के लिए आपको ऐसा कमर्शियल एडवर्टीजमेंट एक क्रिएट करना है, ठीक है, एक मोबाइल ऐप के लिए। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर आपके अंदर, आप क्वेश्चन नंबर फोर आपसे इस टाइप से पूछा गया। सो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फाइव रहा कि राइट एन एडिटोरियल, आपको एक क्या लिखना है, एडिटोरियल लिखना है on the impact of the online modes of teaching learning in a socially diverse country like India, कि कैसे जो online modes of teaching learning जो है, ठीक है, कैसे इम्पैक्ट हो रहा है socially diverse country like India, India जैसे एक डाइवर्स कंट्री के अंदर, ठीक है, ये आपको एक एडिटोरियल के रूप में लिखना है इसका आंसर।
वहीं क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्स रहा write a review of a web series. देखिए आपको एक रिव्यू लिखना है एक किसी वेब सीरीज़ का या फिर किसी भी फिल्म का जो आपने रिसेंटली देखी हो, ठीक है, अपने शब्दों में आपको ये लिखना है रिव्यू जो है। तो इस टाइप से question number one two ले वन टू सिक्स यानी कि एक से लेकर छः जो क्वेश्चन आपसे पूछा गए, इनमें से आप पे जो बेस्ट तरीके से थ्री क्वेश्चंस आते थे वो आपको अपने आंसर शीट के अंदर लिखने थे एंड उसकी जो पीडीएफ बनाती पीडीएफ बनानी थी एंड पोर्टल पर अपलोड कर लेनी थी। तो इस प्रकार वो भी QUESTION PAPER रहा प्रीवियस ईयर, ठीक है, DU रेगुलर वाले स्टूडेंट्स का, MediaandCommunicationSkills का। I hope आपको थोड़े बहुत तो हेल्प होगी ही इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए आप अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन के लिए। सो, वहीं स्टूडेंट्स अगर हम MakingofPostColonialIndia c 1950 to 1990, ये जो ये जो GENERIC ELECTIVE सब्जेक्ट है हिस्ट्री का सेमेस्टर थर्ड के अंदर, इसका किस टाइप का QUESTION PAPER रहा, किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे गए, किस, हम्म, किस बेसिस पर क्वेश्चन ज़्यादा पुटअप करे गए आपसे QUESTION PAPER के अंदर, कितना मैक्सिमम मार्क्स रहा, इन सभी को अगर हम डिस्कस करें तो देखिए MakingofPostColonialIndia c 1950 1990, ये जो सेमेस्टर थर्ड का GENERIC ELECTIVE हिस्ट्री सब्जेक्ट है, इसका जो टाइम रहा है वो रहा है थ्री आवर्स। साथ ही इसके जो मैक्सिमम मार्क्स की अगर हम बात करें तो वो रहा है सेवेंटी फाइव मार्क्स। इसमें देखिए कुछ जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो ये हैं कि write your roll number on the top immediately on receipt on the question paper, ठीक है, यानी कि प्रश्न पत्र मिलते ही निर्धारित स्थान पर अपना अनुक्रामक लिखिए। वहीं नेक्स्ट जो है वो ये है कि answer may be written either in English और Hindi, but the same medium should be used throughout the paper, यानी कि इस प्रश्न पत्र का उत्तर जो है आप अंग्रेजी या फिर हिंदी किसी भी एक भाषा में दीजिए, लेकिन सभी उत्तर एक ही भाषा में दें, ठीक है, या फिर आप English या फिर आप हिंदी। वहीं अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चंस, यानी कि जिसमें जो ये सब्जेक्ट है इसके जो ये QUESTION PAPER है इसके अंदर जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, सिक्स क्वेश्चन पूछे गए हैं जैसे कि, तो उनमें से आपको एनी थ्री क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं, यानी कि अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चंस, किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दें। वहीं है एट लास्ट जो है वो ये है कि all questions carry equal marks, यानी कि सभी प्रश्नों के अंक जो हैं वो समान हैं। तो इस प्रकार के कुछ इंस्ट्रक्शंस रहे हैं कैंडिडेट्स के लिए। आइए अब देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए। सो स्टूडेंट्स अगर हम क्वेश्चन नंबर वन की बात करें जो पूछा गया कि what were the significant concerns faced by the Constituent Assembly in the framing of the Indian Constitution, did the Constitution meet the expectations of the Indian people, यानी कि जो भारतीय संविधान की जो रचना में संविधान सभा के समक्ष महत्वपूर्ण सरोकार जो थे वो क्या थे, ये आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करने हैं, डिफाइन करने हैं। साथ ही क्या यह संविधान भारतीय जनता की आकांक्षाओं पर खरा उतरा, यानी कि जो इंडियंस की जो एक्सपेक्टेशंस थी उन पर ये खरा उतरा या नहीं, ये भी आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना था, डिफाइन करना था। देन नेक्स्ट है student question number two, how did the conflict on the language question Restructure the Indian Union in the 1950s and 60s। यानी कि देखिए जो 1950 और 1960 के जो दशक के भाषाई संघर्षों ने भारतीय संघ को किस प्रकार पुनर्गठित किया है, कैसे रिस्ट्रक्चर किया है, ये आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना था, डिफाइन करना था। वहीं क्वेश्चन नंबर थ्री रहा कि critically analyse the first two five year plans of independent India, यानी कि जो स्वतंत्र भारत की प्रथम दो पाँच वर्षीय योजनाओं का जो आलोचनात्मक जो विश्लेषण है वो आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है, डिफाइन करना है, नोट डाउन करना है कि किस टाइप के जो फाइव ईयर प्लान्स रहे हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के, वो क्या रहे हैं। आपको फर्स्ट टू फाइव ईयर प्लान्स को इसके अंदर, अ, जो क्रिटिकली एग्जामिन करना है, ठीक है, एनालाइज करना है। वहीं क्वेश्चन नंबर फोर रहा कि discuss the growth of the caste politics in India. Do you think there has been a politicisation of caste in post colonial India? यानी कि देखिए भारत में जातीय राजनीति के विकास पर चर्चा करनी है आपको इस क्वेश्चन के अंदर। क्या आप ये मानते हैं कि भारत में जाति का राजनीतिकरण हुआ है? देखिए इसमें सिंपली पूछा गया है कि जो कास्ट पॉलिटिक्स इंडिया के अंदर जो ग्रोथ हुआ है, ठीक है, वो आपको इसके अंदर टोटली डिस्कस करना है। साथ ही आप क्या ये मानते हैं कि जो, जो, उम, पॉलिटिक्स, जो भारत में जो कास्ट सिस्टम है, ठीक है, जो जाति का जो सिस्टम है उसका पॉलिटिसाइजेशन हुआ है, यानी कि राजनीतिकरण हुआ है, अगर हाँ तो किस टाइप से आप ये मानते हैं, आपको इसके अंदर डिफाइन करना है, एक्सप्लेन करना है। वहीं क्वेश्चन नंबर फाइव रहा इवेल्युएट द जेपी मूवमेंट, जो जेपी मूवमेंट चला, ठीक है, and the emergence and their effect on Indian politics, उसका कैसे इफेक्ट पड़ा इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर, यानी कि भारतीय राजनीति में जेपी आंदोलन और आपातकाल के प्रभाव का मूल्यांकन कीजिए, यानी कि किस टाइप से जो भारतीय राजनीति में जेपी आंदोलन हुआ था, ठीक है, जो इमरजेंसी हुई थी, जो आपातकाल हुआ था, उसके किस टाइप से अफेक्ट किया, किस टाइप से उसने प्रभावित किया, ठीक है, भारतीय राजनीति को, ये आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है, डिफाइन करना है। वहीं एट लास्ट जो फाइनल क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो ये है कि do you think that popular cinema in India has been able to represent social and politically reality of the period from nineteen fifties to nineteen eighties, यानी कि क्या आप मानते हैं कि भारतीय लोकप्रिय सिनेमा, ठीक है, जो इंडियन पॉपुलर, जो पॉपुलर सिनेमा है इंडिया का, ठीक है, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ अस्सी के मध्य के सामाजिक और राजनीतिक, ठीक है, उसने सोशली एंड पॉलिटिकल जो, जो पॉलिटिकली जो रियलिटी है, ठीक है, जो राजनीतिक यथार्थ है, उसको दर्शाने में सफल रहा है या नहीं, अगर रहा है तो किस टाइप से रहा है, आपको ये इसके अंदर क्रिटिकली एग्जामिन करना है, एनालाइज करना है। सो स्टूडेंट्स, इस प्रकार वन टू सिक्स यानी कि एक से लेकर छः तक प्रश्न में जो आप बेस्ट थ्री प्रश्न आते थे, जो बेस्ट थ्री क्वेश्चन आते थे, वो आपको अपनी आंसर शीट के अंदर नोट डाउन करने थे। सो ये था MakingofPostColonialIndia c 1950 to 1990 का OBE question paper.
वहीं स्टूडेंट्स अगर हम एट लास्ट भाषा और समाज, जो कि हिंदी का GENERIC ELECTIVE सब्जेक्ट है, ठीक है, इसका किस टाइप का QUESTION PAPER रहा, ठीक है, तो देखिए इसके जो आवश्यक निर्देश हैं, पूर्णांक जो रहे हैं वो 75 मार्क का रहा है। आपका ये QUESTION PAPER समय 3 घंटे रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर हम इसके कुछ आवश्यक निर्देश के बारे में बात करें, जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसके बारे में बात करें, तो देखिए उत्तर के पूर्व प्रश्नों को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करें। ठीक है, 6 प्रश्नों में से किसी भी 4 प्रश्न के उत्तर दिए जाने हैं। प्रत्येक प्रश्न 18.75 अंक का होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ये कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस रहे हैं इस QUESTION PAPER के लिए। स्टूडेंट्स, इसका जो पहला प्रश्न रहा है वो ये रहा है कि भाषा और समाज, जो भाषा है और जो समाज है, एक दूसरे को कैसे प्रभावित करते हैं, यानी कि किस टाइप से वो अफेक्ट, आ, किस टाइप से वो अफेक्ट करते हैं एक दूसरे को। ठीक है, ये आपको उदाहरण सहित इसकी विवेचना करते हुए लिखना है। वहीं प्रश्न नंबर 2 रहा है कि समाज भाषा विज्ञान की संकल्पना स्पष्ट करते हुए भाषा और समाज के अंतर संबंध का विवेचन कीजिए। यानी कि समाज भाषा विज्ञान जो है, ठीक है, उसकी आपको संकल्पना स्पष्ट करते हुए क्या करना है, जो भाषा है और जो समाज है उसके बीच में क्या रिलेशंस है, ठीक है, जो उसके बीच में अंतर संबंध है वो आपको विवेचना सहित लिखने हैं, दर्शाने हैं। ठीक है, वहीं स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर 3 रहा है कि हिंदी भाषा के संदर्भ में भाषा और समुदाय की संकल्पना स्पष्ट कीजिए। यानी कि हिंदी भाषा के संदर्भ में, इसके पर्सपेक्टिव में भाषा और समुदाय की जो संकल्पना रही है वो आपको ब्रीफली स्पष्ट करनी थी, ठीक है, इलेबोरेट करनी थी। वहीं स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर 4 रहा है कोड मिश्रण एवं कोड परिवर्तन का सविस्तार विवेचन कीजिए। यानी कि जो कोड मिश्रण है एंड जो कोड परिवर्तन है उसका आपको सविस्तार विवेचन करना है। ठीक है, उसको आपको अच्छी तरह एक्सप्लेन करना है। वहीं प्रश्न नंबर 5 रहा है कि भाषा और वर्ग से आप क्या समझते हैं, कि भाषा क्या होती है एंड साथ ही वर्ग क्या होता है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है, क्या इनमें मेन पॉइंट्स हैं, ये आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करने हैं, डिफाइन करने हैं। साथ ही आपको ये जो प्रश्न है इसको साधारण उल्लेख कीजिए, यानी कि उदाहरण सहित आपको इसका उल्लेख करना है, विवेचना करना है। ठीक है, वहीं स्टूडेंट्स लास्ट यानी कि फाइनल और जो आखिरी प्रश्न रहा है प्रश्न नंबर छठा, वो रहा है कि भाषा सर्वेक्षण के लिए प्रमुख रूप से किन विषयों पर विचार किया जाता है, ये आपको स्पष्ट करना है। ठीक है, कि भाषा सर्वेक्षण के लिए जो भाषा का जो सर्वेक्षण होता है उसके लिए क्या प्रमुख रूप से किन विषयों पर विचार किया जाता है, कौन-कौन से वो थिंकिंग होती हैं, ठीक है, जिन पर हम कुछ इस टाइप से विचार विमर्श करते हैं, ये आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है। सो स्टूडेंट्स इस प्रकार प्रश्न नंबर 1 से लेकर 6 तक आपसे पूछे गए, जिनमें से आपको, आ, जिसमें, जिनमें से आपको एनी 4 क्वेश्चंस यानी कि 4 प्रश्नों के उत्तर लिखने थे अपनी आंसर शीट के अंदर। भाषा और समाज के OBE QUESTION PAPER इस टाइप का रहा DU रेगुलर स्टूडेंट्स का।
सो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से GENERIC ELECTIVE के जो OBE question paper रहे हैं वो इस प्रकार रहे। MediaandCommunicationsSkills का, MakingofPostColonialIndia का, भाषा और समाज का। आई होप आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत तो पसंद आई होगी, आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया लग गया होगा कि, कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हमारे सब्जेक्ट्स के अंदर से लास्ट OBE question, OBE examinations के अंदर। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जरूर like and share जरूर करें एंड कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आप हमारे *Telegram* Channel को भी ज्वाइन करें, Subscribe करें, वहाँ पर अपनी क्वेरीज को पोस्ट करें, सजेशंस को पोस्ट करें and so on. So students, again thank you for watching this video. Stay home, stay safe, stay indoors.